थो नूंस नहीं नहीं भी सिखाओं आप नहीं नहीं है वेक्त रॉन्द मेह साट में अभी तक के जो पिछले लेशन जो में साथ जुड़ेवें उन्होंने देखा होगा दे और जिन्होंने नहीं देखा है यहाँ पर मैं आय बटन में दे दूंगा आप देख सकते हैं उससे राइट चलो विटाउट वेस्टी अनी टाइम हम आगे बढ़ते हैं अग्जमें एक्जाम्पल लोंगा एक C का जैसे कि मैंने पिछली बार भी लिया था हमेशन लेते हा रहा हूँ क्योंकि बहुत ही सिंपल और नाच्रल स्केल है देखिये मेजर स्केल क्या होता है C D E F G A B C और माइनर स्केल से क्या निकलता है C D E F L A F G A B B B C और अब तक तो आ अब बॉरो करते हैं अब क्या है मैंने यहां पर स्केल मना दिया है अब C सबसे पहले मेजर स्केल लिखा है C D E M F G A B B C और वैसी C माइनर का स्केल क्या हुआ C माइनर D E F L A F M G M A B B B C माइनर अब हम हमेशा जो भी यह निकलता है 2nd 3rd 4th 5th 6th degree से निकलता है अपके secondary dominance या secondary cause तो हमें क्या मिलता है हमें यह एक चार्ट मिलता है D का 5th गिनेंगे तो A आता है D से ऐसे calculate कर लिजे D E F G A तो 1,2,3,4,5 E से calculate करेंगे B आएगा F से calculate करेंगे C G से calculate D और A से करेंगे तो B वैसी opposite उसका C माइनर का scale देखेंगे तो C माइनर D diminished E flat F माइनर G माइनर A flat B flat and C आता है उसी का भी 5th ले ले लेंगे A B flat C D E flat यह 5-5 पे चलता है राइट वैसे ही C माइनर D माइनर E माइनर F माइनर G माइनर A flat B और C उसके भी 5-5 पाँजानेगे D से A आ जाता है ठीक है E से B आ जाता है B flat आ जाता है F माइनर से C D माइनर D अब जो हमारे पास इतने borrowed chords मिल चुके हैं C C minor D D minor D D diminished E flat E flat 7 F minor F G G minor G7 A minor A B7 B diminished B flat और A flat तो आपके पास इतनी चीज़े हैं तो आपने दोस्तों सोचा कभी C से हम B flat जाते थे तो वहाँ पे वो model change होता है और फिर F E पे जाते थे देखिए C से और F minor पे जाते हैं देखा होगा आपने यह बहुत ही important lesson था आज के लिए क्योंकि यह सब लोग जानना चाहिए यह basic चीज जिससे एक अच्छी composition बना पाए और दूसी चीज यह क्यों जा रही है कभी आपने नहीं सोचागा C to B flat G sharp भी चले जाता है है ना C manner पे तो वो सब ऐसी चीजे पे क्यों होता ही है और देखिए A flat और B flat यह सब क्यों होता ही है technical इसके पीछे बहुत सारी चीज़े हैं जो चुनी है तो आप बने रहे हैं मेरे साथ मैं ऐसे ही आपको बहुत सारी चीज़े आगे बता हूँगा और मैं विश करता हूँ कि आप मझे सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट करें जाद से जादा इसको शेयर करें क्योंकि music की resources बहुत सारी लोग नहीं बताते हैं पर मैं दिल खोल के आपको बता रहा हूँ बिकास मैं भी चाहता हूँ अब की लोग इसे और भी फाल दाओ तागे थैंक यू सो मच और थैंक्स फो तुनिए निए